Hello friends, welcome to Grahini Fashion. आज हम बनाने जा रहे हैं सादी सलवार जो बिना बेल्ट की होती है। तो इसके लिए हमने ये 2.5 मीटर कपड़ा लिया है और चौक और इंची टेप। अब हम देखते हैं कि इसकी cutting कैसे करेंगे। आज वीडियो में हम इसकी cutting करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने जो हमारी सलवार की जो लंबाई है वो हमारी 36.5 है और जो उसकी मोरी करनी है वो हमें 7 इंच करनी है। तो इसी के अकॉर्डिंग हमने जो हमारा ये कपड़ा है वो सेट किया है। पर हमने इसको दो तह में लेंगे हम कपड़ा। ये कपड़ा हमारा जैसे ऐसे था तो हमने इसको ऐसे फोल्ड किया है, तो ये दो तह में है हमारा इंच प्लस कर। तो फ्रेंड्स, हमने जो इसकी पूरी लंबाई ली है वो हमने ली है 39 इंच। 39 इंच हमने इसलिए ली है क्योंकि ये हमारी 36.5 तो हमें इसको तैयार करना है, तो हमने इसके अंदर 2.5 इंच जो है वो मार्जिन ले लिया है ताकि वो थोड़ा हमारा ऊपर मुड़ जाएगा और थोड़ा नीचे चला जाएगा आधा इंच के करीब। तो इसलिए हमने इसकी टोटल लंबाई लिया 39 इंच। तो अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से इसको 39 इंच पे हम इसको सीधी cutting कर देंगे। हाँ तो फ्रेंड्स, हमने ये 39 इंच पे हमने इसको सीधा ऐसे काट लिया है। अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से इसको उठाकर दूसरे वाले कोने से इसको मिला देंगे। बिल्कुल अच्छे से हमें इसको ऐसे मिला देना है। हाँ तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ से पहले 6 इंच ले लेंगे क्योंकि हमें इसकी मोरी 7 इंच रखनी है। तो हम यहाँ पे जो ये पट्टे होते हैं इसको हम 6 इंच लेंगे। तो यहाँ 6 इंच का निशान लगाया और ऐसे ही हम इधर नीचे भी 6 इंच का ही निशान लगाएंगे। हाँ तो फ्रेंड्स, अब हम इसको क्या करेंगे, ऐसे इसको सीधा मिला लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इधर हम जो मोरी का निशान है वो यहाँ पे, क्योंकि हमें 7 इंच मोरी बनानी है तो हम यहाँ पे करीब 8.5 के करीब ले लेंगे। यहाँ 8.5 का निशान लगा लिया हमने। और ऊपर अब यहाँ पे जो है ये हमारा आसन है, तो आसन में हमारा क्या है, पहले तो 2 इंच जो हमारा अंदर फोल्ड होना है उसका निशान लगा लेंगे। उसके बाद नीचे हम यहाँ पर करीब 13.5 इंच आसन लेंगे और उसके बाद हम कर्व लेंथ स्केल है उसकी सहायता से हम क्या करेंगे, ये आसन के निशान को और नीचे जो हमारा हमने जो 8.5 का निशान लिया था उसको ऐसे जॉइंट कर देंगे।
अब हमें क्या करना है, अब हम इसको यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे, इधर से ऐसे करके, और यहाँ तो हम इसको यहाँ से अब कटिंग स्टार्ट करते हैं। जो हमने ये निशान लगाया है उसी पर हम इसकी ऐसी कटिंग करते जाएंगे। ये इधर से हमारी कटिंग हो गई है और इस कपड़े को हम एक तरफ रख लेंगे। अभी इसमें से जो होगा हमारे अपने नीचे के जो पहुँचे हैं वो बन जाएंगे। ऐसे ही हम यहाँ पर जो हमने ये निशान लगाया था 6 इंच का, यहाँ पे हम हल्का सा कट लगा देंगे, जो हमें जब हम स्टिचिंग करेंगे उस टाइम हमें ये काम आएगा। और ऐसे ही हम इधर भी लगाएंगे। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब ये जो हमारा ऊपर से जो हमारा ये जॉइंट है इस हिस्से को भी हम यहाँ से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारी सिंपल सलवार जो है वो उसकी कटिंग हो गई है। अब अगली वीडियो में हम इसकी स्टिचिंग करेंगे और हम बताएंगे कि इसको कैसे सिलते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you for watching my video friends and please subscribe my channel.
The way you bite your lips.